नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, अपनी आँखों की शक्ति को 20 गुना ज़्यादा तेज कीजिए। आइए जानते हैं, यही टॉपिक है आप सभी के लिए आज का, आँखों की रोशनी से रिलेटेड। दृष्टि कमज़ोर होना आज की जीवन शैली की एक आम समस्या है। यहाँ तक कि निविदा आयु वर्ग के स्कूल जाने वाले बच्चों को भी कमज़ोर आँखों के कारण चश्मे का उपयोग करते हुए देखा जा सकता है। गर्मी और मस्तिष्क की कमजोरी कमज़ोर दृष्टि का एक मुख्य कारण है। एक शक्तिशाली प्रकाश में निरंतर पढ़ना, पाचन विकार, असंतुलित खाने और भोजन में विटामिन ए की कमी भी कमज़ोर दृष्टि के लिए जिम्मेदार होते हैं। शराब के सेवन से भी आंखों पर प्रभाव पड़ता है। कमज़ोर दृष्टि विशेष रूप से बच्चों और युवा लोगों में से कई मामलों में चुंबक चिकित्सा के लिए अच्छी तरह से प्रतिक्रिया व्यक्त की है। शुद्ध शहद को आंख में बूंद के रूप में, आहार के भाग के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। कमज़ोर दृष्टि के आइए लक्षणों को जानते हैं। वस्तुओं पर ध्यान केंद्रित करते वक्त आंख की मांसपेशियों में तनाव, आंखों पर अत्यधिक तनाव मांसपेशियों को कमज़ोर करते हैं। कमज़ोर आंख की मांसपेशियां दृष्टि में समस्याओं का कारण बनती हैं। आंखों से धुंधला दिखना, लघु दृष्टि और लंबे दृष्टि, लंबी दूरी की वस्तुओं को देखने में सक्षम न होना, पास की वस्तुओं को देखने में सक्षम न होना, लंबी दूरी की वस्तुओं को देखने में परेशानी होना, आंखों में जलन होना, आंखों में पानी आना, अध्ययन के दौरान सिर में भारीपन महसूस होना। अब इसके कारणों को जान लेते हैं। आंख पर जोर का सबसे सामान्य कारण आंख पर बढ़ता हुआ काम का तनाव है। दुनिया में अधिकतर लोगों की आंखें लगातार किताबें पढ़ने, स्मार्टफोन या कंप्यूटर स्क्रीन पर तीव्र और लंबे समय तक एकाग्रता से देखने से आसानी से थक जाती हैं। बहुत लंबे समय के लिए कंप्यूटर स्क्रीन पर ध्यान केंद्रित करना भी आंख में तनाव पैदा कर सकता है। यह सच है कि टीवी और कंप्यूटर स्क्रीन को लगातार घूरना आंखों के लिए अच्छा नहीं होता है। स्क्रीन को लगातार न देखना पड़े ऐसी कोशिश करो और हर 20 मिनट बाद 20 सेकेंड के लिए 20 फीट दूर किसी वस्तु को देखो। इसके अलावा आप चमक को कम करने के लिए अपने स्क्रीन सेटिंग्स को समायोजित कर सकते हैं। लगातार अध्ययन करना पड़े तो बीच में समय निकालकर एक बार टहलने के लिए उठें और आसपास की किसी वस्तु पर या अपनी आंखें किसी अलग कार्य पर केंद्रित करें। इससे आंखों को आराम मिलेगा। अत्यधिक समय तक टीवी देखने में समय न खर्च करें। कंप्यूटर स्क्रीन पर पास से लगातार काम न करें। अत्यधिक पढ़ते रहना भी आपके लिए लॉस वाला हो सकता है। लगातार हवा में हानिकारक प्रदूषकों के संपर्क में आने से भी आपको प्रॉब्लम होगी। मोबाइल फ़ोन का ज़्यादा इस्तेमाल भी आपके लिए हानिकारक होता है। नेत्र समस्याओं के लिए आइए अब घरेलू उपचारों को जान लेते हैं। सौंफ पाउडर और धनिया बीज पाउडर लेकर के बराबर अनुपात का एक मिश्रण तैयार करें, फिर बराबर मात्रा में चीनी मिला लें। 12 ग्राम हर सुबह और शाम की खुराक में ले लें। यह मोतियाबिंद के साथ साथ कमज़ोर आँखों के लिए भी फायदेमंद होता है। कमज़ोर दृष्टि के लोगों को हर रोज गाजर के जूस का सेवन करना चाहिए, यह महान लाभ प्रदान करेगा। धनिया के तीन भागों के साथ चीनी के एक भाग का मिश्रण तैयार करें, उन्हें पीस लें और उबलते पानी में इस संयोजन को डालें और एक घंटे के लिए इसे ढक कर रखें। फिर एक साफ कपड़े से इसे छान कर प्रयोग करें। यह नेत्र श्लेष्मा लाशोथ के लिए एक अमोघ इलाज है। जी हाँ, दूध में बादाम को भिगो करके उन्हें रात भर रख कर रहने दें। सुबह इसमें चंदन भी मिलाएं, इसे पलकों पर लगाएं। यह नुस्खा आंखों की लालिमा को बिल्कुल कम कर देता है। इलायची के दो छोटे टुकड़े ले लें, उन्हें पीसकर दूध में डालें और दूध को उबालकर रात में इसे पिएं। यह आंखों को स्वस्थ बनाता है। आंखों की देखभाल के लिए आहार में विटामिन ए का सेवन जरूर करें। विटामिन ए गाजर, संतरे और कद्दू, आम, पपीता और संतरे, नारंगी और पीले रंग की सब्जियों में निहित होता है। पालक, धनिया, आलू और हरी पत्तेदार सब्जियों, डेयरी उत्पादों में ए की उचित मात्रा विद्यमान होती है, इसीलिए इनका सेवन जरूर करें। मोतियाबिंद का खतरा आहार में विटामिन सी लेने से कम हो जाता है, इसीलिए अमरूद, संतरे, नींबू और टमाटर, शिमला मिर्च, गोभी इत्यादि के रूप में विटामिन सी युक्त खाद्य पदार्थ आहार में शामिल किया जाना आवश्यक होता है। जी हाँ, ब्लूबेरी दृष्टि बढ़ाने के लिए और नेत्रहीन के लिए एक लोकप्रिय जड़ी बूटी है। यह रात के समय की दृष्टि में सुधार करने में मदद कर सकता है, क्योंकि यह रेटिना के दृश्य बैंगनी घटक के उत्थान को उत्तेजित करता है। साथ ही यह धब्बेदार अधःपतन, मोतियाबिंद और मोतियाबिंद के खिलाफ सुरक्षा करता है। पका हुआ फल ब्लूबेरी हर रोज आधा कप खाना चाहिए आपको। बादाम में omega three fatty acid, vitamin E और एंटीऑक्सीडेंट सामग्री होने की वजह से दृष्टि में सुधार के लिए बहुत लाभदायक होता है। यह स्मृति और एकाग्रता बढ़ाने में भी मदद करता है। रात भर पानी में पाँच से दस बादाम भिगो दें। अगली सुबह छिलका उतार करके बादाम पीस लें। एक गिलास गर्म दूध के साथ इस पेस्ट को खाएं। कम से कम कुछ महीनों के लिए इस प्रयोग को करें। एक कप गर्म दूध में आधा चम्मच मुलेठी पाउडर, एक बटा चार छोटा चम्मच मक्खन और एक चम्मच शहद अच्छी तरह से मिक्स करके सोते समय इसे पिएं। आंखों की रोशनी बढ़ाने में यह बहुत लाभदायक होता है। इसके अलावा आंखों के व्यायाम भी जान लीजिए आप। आंखों के व्यायाम अपनी आंख की मांसपेशियों को अधिक लचीला बनाने के लिए, आंखों के लिए ऊर्जा और रक्त प्रवाह में लाने और इष्टतम दृष्टि बनाए रखने के लिए बहुत आवश्यक है। जी हाँ, हम आपको कुछ व्यायाम बता रहे हैं जिनके सहारे आप आंखों की स्थिति को सुधार सकते हैं। एक हाथ की दूरी पर एक पेंसिल पकड़कर उस पर ध्यान केंद्रित करें। धीरे धीरे इसे अपनी नाक के करीब लाएं और फिर इसे अपनी दृष्टि से आगे ले जाएं। जी हाँ, ले जाकर के आप नाक की सीध में ही दूर ले जाएं और पास ले जाएं। इस दौरान आप अपनी दृष्टि पेंसिल की नोक पर ही केंद्रित रखें। इसे एक दिन में दस बार दोहराएं। कुछ सेकंड के लिए घड़ी की दिशा में अपनी आंखें गोल घुमाएं और फिर कुछ सेकंड के लिए विपरीत दिशा में घुमाएं और इसे चार या पाँच बार दोहराएं। अपनी आंखों के 20 से 30 गुना तेजी से बार बार पलक झपकाएं। अपनी आंखें फैलाएं और पलक बार बार झपकाते रहें। अंत में अपनी आंखें बंद करें और उन्हें आराम दे दें। थोड़ी देर के लिए एक दूर की वस्तु पर अपनी दृष्टि ध्यान लगाएं। जी हाँ, अपनी आंखों के दबाव के बिना यह करने के लिए सबसे अच्छा तरीका है कि आप चांद को देखो और हर रोज़ तीन से पाँच मिनट के लिए उस पर ध्यान केंद्रित करो। हर रोज़ दो तीन बार पानी के साथ अपनी आंखें धोएं। अपनी हथेलियों को तब तक आपस में रगड़ते रहें जब तक वे गर्म न हो जाएं और फिर अपनी हथेलियों के साथ अपनी आंखों को ढकें। यह आंख की मांसपेशियों को आराम देने में बहुत ही मददगार साबित होता है। आपके कंप्यूटर की स्क्रीन की चकाचौंध रोशनी को कम करके रखें ताकि आंखों पर बुरा प्रभाव न पड़े। आंखों को धूल, मिट्टी और सूरज की तेज किरणों से बचाना आपको ज़रूर चाहिए। लगातार काम करते समय बीच में आंखों को कुछ विश्राम देना भी बहुत ज़रूरी होता है। विभिन्न दृष्टि समस्याओं के आइए लक्षणों को जान लेते हैं। प्रत्येक आंख समस्या के साथ जुड़े कुछ एक आम लक्षण होते हैं जिनके प्रकारों को जान लीजिए। सबसे पहले निकट दृष्टि दोष। इस दोष में निकट की वस्तुएं तो साफ दिखाई देती हैं पर दूर की वस्तुएं धुंधली दिखाई देती हैं। दूर की वस्तुएं देख पाने में व्यक्ति खुद को असमर्थ महसूस करने लगता है। दीर्घ दृष्टि दोष यानी कि दूर दृष्टि दोष। इस दोष में दूर की वस्तुएं तो साफ दिखाई देती हैं किंतु पास की वस्तुएं धुंधली नजर आती हैं। निकट के काम करने में परेशानी होने लगती है, सब धुंधला सा दिखाई देने लग जाता है। दृष्टि वैषम्य, जी हाँ, इस दोष में किसी भी दूरी की वस्तु साफ दिखाई नहीं देती है, धुंधलापन महसूस होने लगता है। रेटिना टुकड़ी, जब अचानक से चमकती रोशनी आंखों पर पड़ती है तो उसके बाद दृष्टि में काले धब्बों का संयोजन होने लगता है। कुछ देर तक आंखों के सामने काले धब्बे दिखाई देते रहते हैं, इसे रेटिना टुकड़ी दोष कहा जाता है। रंग अंधापन, रंग दृष्टि दोष में आमतौर पर रोगी रंगों में भेद करने में खुद को असमर्थ महसूस करने लगता है। रंगों के प्रति उनकी आंखें संवेदनशील हो जाती हैं। रतौंधी, मंद प्रकाश में वस्तुओं को देख पाने में कठिनाई रतौंधी का एक संकेत है। यह अक्सर विटामिन डी की कमी से होता है। मोतियाबिंद, मोतियाबिंद विकास आमतौर पर एक क्रमिक प्रक्रिया है। आपका पहला लक्षण धुंधला दिखाई देने से संबंधित होता है। एक नियमित नेत्र परीक्षा के दौरान इसकी पहचान की जा सकती है। लक्षणों में शामिल है जैसे कि चमकदार रोशनी में आंखों से धुंधला दिखाई देना, रात में कमज़ोर दृष्टि और कुछ भी देख पाने में कठिनाई होना, ऑटोमोबाइल हेडलाइट्स या उज्ज्वल सूरज की रोशनी से चकाचौंध या असहज चमक, पढ़ने के लिए उज्ज्वल प्रकाश की ज़रूरत होना, रंग फीका या धुंधला दिखाई देना, एक आंख में डबल या ट्रिपल दृष्टि, ओवरलैपिंग चित्र, सामान्य रूप से अंधेरे पुतली के लिए एक दूधिया सफ़ेद या अपारदर्शी उपस्थिति। जी हाँ, दर्दनाक सूजन और आंख के भीतर दबाव। तिर्यक दृष्टि, इस दोष में आंखें एक समन्वित पैटर्न में एक साथ स्थिर नहीं रहती हैं। इस तरह की दृष्टि समस्याओं में व्यक्ति की एक या दोनों आंखें अक्सर रगड़ कर सकती हैं और भोंगापन हो सकता है। अब कुछ समस्याओं पर आप तुरंत सलाह लें और डॉक्टर को दिखाएं जरूर। आइए जानते हैं किस स्थिति में डॉक्टर के पास जाना बेहद ज़रूरी हो जाता है। जी हाँ, आपकी दृष्टि में प्रकाश की चमक के रूप में रेटिना टुकड़ी के लक्षण अनुभव होने पर आपको आंखों की दृष्टि की रक्षा करने के लिए तत्काल इलाज की ज़रूरत होती है। यदि आपको लग रहा है कि एक पर्दा अपनी दृष्टि का हिस्सा में उतारा जा रहा है, एक आंख से या दोनों आंखों से धुंधला दिखने पर तत्काल चिकित्सा सहायता प्राप्त करने की ज़रूरत होती है। यदि आप सामान्य रूप से उज्ज्वल प्रकाश के प्रति संवेदनशील हो जाते हैं तो आपकी आंख के अंदर सूजन हो सकती है। तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। आंखों से लगातार पानी आने पर आंख में संक्रमण का खतरा हो सकता है। यदि लगातार लेंस पहनने से आप असहज हो जाते हैं या लेंस हटाने पर भी आपको दर्द हो तो कार्निया सूजन या एक कार्निया अल्सर हो सकता है, इसीलिए तुरंत अपने चिकित्सक से परामर्श लें। आंख की कोई चोट भी आपकी दृष्टि को प्रभावित करती है। आपको आंतरिक रक्त स्राव या अपनी आंख के आसपास की हड्डी के फ्रैक्चर हो जाने पर भी यह एक आपातकालीन चिकित्सा हो जाती है, इसीलिए डॉक्टरी परामर्श अवश्य ले लें। आंखों में किसी भी प्रकार की लालिमा, जलन या दर्द की स्थिति में अपने नेत्र चिकित्सक से अवश्य संपर्क करें, क्योंकि ये बेहद ही ज़रूरी होती हैं। बिना आंखों के हम जीवन की कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।